Good morning students. Today I am telling you about the equivalent fractions. क्या होता है equivalent fractions? Look here, two and more fractions having the same value and representing the same part of a whole are called equivalent fractions. More दो या दो से ज़्यादा Fraction जिनकी सेम वैल्यू होती है और वो रिप्रेजेंट करते हैं same part of whole whole में मतलब सेम पार्ट को डिफाइन करते हैं, आर कॉल्ड इक्विवेलेंट Fractions। देखिए जैसे एक सर्कल्स है उसका आपने टू पार्ट करे हैं तो ये Fraction बनेगा वन बाई टू। अब एक सर्कल है उसके आपने फोर इक्वल पार्ट किए और फोर में से टू में कलर किया हुआ है तो इसका Fraction बनेगा टू अपॉन फोर। लेकिन ये दोनों देखो आप इक्वल होंगे, अगर आप तो इसको टू से काटें टू वन जा टू, टू टू जा फोर। इसी तरह एक सर्कल से है, आपने इसके सिक्स पार्ट में करे और सिक्स में से थ्री पार्ट में कलर कर दिया तो Fraction बना थ्री अपॉन सिक्स। लेकिन अगर आप थ्री से इसको डिवाइड, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, सिर्फ ये वन बाई टू ही आएगा। तो ये सारे क्या होंगे आपके इक्विवेलेंट Fraction। अब आप देखिए एक्सरसाइज आप कैसे करेंगे। Look here, exercise seven C किस तरह से करेंगे। लुक here, सबसे पहले देखिए write two equivalent fraction that represented the shaded region in the following figure. आपके पास एक सर्कल है, ठीक है, सर्कल में देखिए वन टू थ्री फोर, आपने एट पार्ट किए, एट में से फोर में शेडिंग की है तो Fraction बनेगा फोर अपॉन एट। अब इसका इक्विवेलेंट Fraction, अब इक्विवेलेंट Fraction आप इसको डिवाइड करके भी बना सकते हैं और मल्टीप्लाई करके भी बना सकते हैं, ठीक है। तो Fraction आपका क्या बनेगा फोर अपॉन एट। अगर आप इसको फोर से डिवाइड करते हैं तो फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो इसका इक्विवेलेंट Fraction बन गया वन बाई टू। नेक्स्ट देखिए आप, ये है आपका one two three four, four में शेडिंग है और टोटल पार्ट कितने हैं सेवन, तो Fraction बना आपका फोर अपॉन सेवन। अब अगर आपको इसको इक्विवेलेंट Fractions बनाना है तो आपने इसको टू से डिवाइड, टू से मल्टीप्लाई, फोर टू ज़ा एट एंड सेवन टू ज़ा फोर्टीन। अब मैं आपको बताऊंगी कि इक्विवेलेंट Fraction किस तरह से बनाते हैं। Look here, write five equivalent fraction of each of the following. Fifth class में भी आपने करोगे कि इक्विवेलेंट Fractions किस तरह से बनाए जाते हैं। Look here, write down question number two, write five equivalent fraction.
तो आप किस तरह से करेंगे? लुक here, first आपको दिया वन बाई टू, कुछ मत कीजिए, ऊपर आप यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, फिर आप यहाँ ऊपर टू की टेबल लिख दिए, टू टू ज़ा फोर, ठीक है। यहाँ तो आपका वन की आ गई, वन की टेबल वन टू, यहाँ पे आपका हो गया थ्री, यहाँ पे टू की टेबल टू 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 फोर सिक्स, नेक्स्ट यहाँ पे आ जाएगा फोर, और यहाँ टू की टेबल टू टू जा फोर थ्री जा सिक्स, यहाँ आ गया आपका एट। नेक्स्ट यहाँ पे आपके पास आ जाएगा फाइव, और यहाँ टू की टेबल्स करेंगे तो टू फाइव ज़ा टेन, फिर यहाँ पे आपका हो गया सिक्स, यहाँ पे टू देखेंगे आप तो यहाँ पे आ गया आपका टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ये आपके फाइव हो गए, one two three four five equivalent fractions होंगे। अब देखो टू से अगर टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, वन बाई टू आएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये भी वन बाई टू, तो ये सब कहाँ है इक्विवेलेंट Fraction. एक और देखिए आप किस तरह से करेंगे आप, सेकेंड फाइव अपॉन एट, तो ऊपर आपको फाइव की टेबल लिखनी है और नीचे एट की, तो फाइव टू ज़ा टेन सिक्सटीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी थर्टी टू, फिर नेट फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और एट फाइव ज़ा फोर्टी, फिर फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट। तो इस तरह से आप इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस करेंगे कि ऊपर उसकी टेबल्स कर दी आपने। Now question number third, question number third, write the equivalent fraction of three upon five with numerator twenty one. आपको थ्री अपॉन फाइव है और आपको इक्विवेलेंट Fraction बनाना है कि न्यूमरेटर में क्या आ जाए ट्वेंटी वन। न्यूमरेटर में ट्वेंटी वन लाना है तो आपको यहाँ पे डिनोमिनेटर भरना पड़ेगा। आप देखो यहाँ से यहाँ लाने के लिए आपको थ्री को कितने से मल्टीप्लाई करा आपने, सेवन से, तो आपको नीचे भी कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सेवन से। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। इक्विवेलेंट Fraction में आप सेम नंबर से ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे भी, या ऊपर सेम नंबर से डिवाइड करेंगे और नीचे भी सेम नंबर से। इसका सेकंड देखिए आप, three upon seven is equal to, उसने कहा डिनोमिनेटर में आपको फोर्टी टू लाना है, तो अब ऊपर क्या आएगा, सेवन से फोर्टी फाइव, सेवन में कितने से मल्टीप्लाई करूँ, सिक्स से, तो ऊपर भी आपको सिक्स से मल्टीप्लाई, सिक्स थ्री जा eighteen. Okay, next question number four, write the equivalent fraction of sixteen upon twenty four with numerator two. Numerator में टू लाना है। अब आप देखिए, जब आपको यहाँ से यहाँ ज़्यादा नंबर लाना है तब तो आप मल्टीप्लाई करेंगे। अब यहाँ से यहाँ आपको क्या करना है, कम आना है, कम नंबर आ रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड। अब आप कहोगे मैम डिवाइड किस नंबर से, तो इस नंबर से इसको डिवाइड करके देखो, टू से सिक्सटीन को डिवाइड किया एट, तो आपको एट से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। एट से आपने डिवाइड किया सिक्सटीन को, एट टू जा सिक्सटीन, तो नीचे भी आप एट से डिवाइड कर दीजिए, कितना आ जाएगा, थ्री। नेक्स्ट सेकंड देखिए, twenty seven upon thirty six और डिनोमिनेटर में आपको लाना है फोर। तो अब फोर, अब आप कहेंगे मैम किस नंबर से करें, तो फोर से डिवाइड करके देखो, फोर नाइन, तो नाइन से इसको डिवाइड किया, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो यहाँ भी आपको नाइन से डिवाइड कर दो, तो कितना आ गया, three. Okay, next question number fifth. Fifth में अब आप देखिए कि फिफ्थ में आपको क्या करना है। Question number fifth, write which of following pair are equivalent fractions, write the question yourself. अब आपको बताना है कि कौन सा इक्विवेलेंट Fraction है कौन सा नहीं। देखिए कैसे बताएंगे, two upon five, six upon twenty. कुछ नहीं करना आपको, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, टू इंटू ट्वेंटी, इसने आपको दिया फोर्टी, और फाइव इंटू सिक्स इसने क्या दे दिया आपको, थर्टी। तो जब ये दोनों इक्वल नहीं है, forty is not equal to thirty, तो इसका मतलब ये भी इक्वलेंट Fraction नहीं है। सेकंड देखिए आप इसी का, four upon eleven and twenty upon fifty five, करिए cross multiply, four into fifty five क्या देगा आपको, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ये हो गया ट्वेंटी टू। अब आपने इलेवन इंटू ट्वेंटी करा, तो ये देखिए आप दोनों इक्वल आ गए, तो ये क्या होंगे आपके equivalent Fraction, four upon eleven is equal to twenty upon fifty five. तो इस तरह से आप इसको लिख देंगे यस, ये आपका इक्विवेलेंट Fraction है, यहाँ पे लिख देंगे ये not equal और ये हो गया आपका यस। इसी तरह बाकी आप चेक करेंगे। Now question number six.
कैसे करेंगे आप? आपके पास है six upon forty eight is equal to one upon this, आपको ये भरना है। देखिए सिक्स में किस नंबर से आपको बताया था कम आने के लिए डिवाइड करना पड़ता है। सिक्स को किस नंबर से डिवाइड करूँ कि वन आ जाए, तो आपको सिक्स से ही डिवाइड करना। तो सिक्स से आपने डिवाइड किया वन, तो नीचे भी आपको सिक्स से डिवाइड करना है। तो सिक्स से डिवाइड किया तो कितना आ जाएगा, eight. Next second, second is thirty six upon sixty is equal to this five. अब आप कहेंगे कि यहाँ पे देखिए आपको कम लाना है, तो किससे डिवाइड करोगे, तो फाइव से डिवाइड करके देख लीजिए। फाइव खुद से सिक्सटी को करा, फाइव वन जा फाइव, मतलब ट्वेल्व। ट्वेल्व से सिक्सटी को डिवाइड करने पर फिफ्टीन आता है, तो यहाँ भी आप ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। अब आप देखिए एक और देखिए, अब आप उल्टा देखिए, third fifteen upon dash is equal to forty five upon fifty one. Fifteen से फोर्टी फाइव लाना है, तो फिफ्टीन थ्री जा, मतलब आपने थ्री से मल्टीप्लाई किया, या आप ये कह सकते हैं थ्री से फोर्टी फाइव को डिवाइड किया तो ये हो जाएगा। तो इस नंबर को भी आप थ्री से डिवाइड कर दीजिए, यहाँ आपके पास उल्टा आ जाएगा, डिवाइड बाई थ्री, थ्री से डिवाइड किया, थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री सेवन ज़ा, तो ये आपके पास आ जाएगा सेवनटीन। तो इस तरह से आपको देखना है। नेक्स्ट आप देखिए एक फोर्थ और देखिए, आपके पास है dash upon twenty five is equal to thirty two upon hundred. Twenty five से अगर आप फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड देगा, या आप कह सकते हैं फोर से हंड्रेड को डिवाइड किया, डिवाइड किया आपने फोर से हंड्रेड को तो ट्वेंटी फाइव, तो आप थर्टी फाइव, थर्टी टू को भी फोर से कर दीजिए तो यहाँ पर आ जाएगा एट। Thank you.